नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। राजस्थान के जयपुर में करनी सेना के अध्यक्ष गोगामेड़ी की हत्या के मामले में एक सनसनीखेज खुलासा हुआ है। दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच सूत्रों के मुताबिक चंडीगढ़ से पकड़े गए दो शूटरों और उनके एक मददगार ने पूछताछ में साफ कबूल किया है कि गोगामेड़ी की हत्या के वक्त मारे गए नवीन शेखावत ने ही उनकी पूरी रैकी की थी। नवीन शेखावत ही दोनों शूटरों नितिन फौजी और रोहित को लेकर सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के घर पहुंचा था। आरोपियों ने पूछताछ में बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि गोगामेड़ी की हत्या करने से करीब एक हफ्ते पहले इसकी साजिश रची गई थी। राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या को अंजाम देने वाले शूटरों ने पुलिस को बताया कि नवीन शेखावत भी हत्या की साजिश में शामिल था। शूटरों ने यह भी बताया कि आखिर उन्होंने अपने साथी नवीन शेखावत को गोली क्यों मार दी। बदमाशों का कहना है कि सीसीटीवी में देख सकते हैं, जब फायरिंग की जा रही थी तब नवीन डर की वजह से उनको रोकने की कोशिश कर रहा था। इसके कारण शूटरों के सामने हालात कुछ ऐसे बन गए कि नवीन शेखावत को गोली मारनी पड़ गई। इससे पहले दिल्ली पुलिस की अपराध शाखा के कार्यालय में सुखदेव सिंह गोगामेड़ी हत्याकांड के आरोपियों को चंडीगढ़ से पकड़कर लाया गया। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सीपी रविंद्र सिंह यादव ने बताया कि राजस्थान के जयपुर में करनी सेना के अध्यक्ष गोगामेड़ी की हत्या के बारे में तीन मुख्य आरोपियों को दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच की एनडीआर की शाखा ने गिरफ्तार किया है। हम पिछले बहत्तर घंटे से उन्हें ट्रैक कर रहे थे। चंडीगढ़ में जाकर हमने उनको पकड़ा है। अब हम उन्हें राजस्थान पुलिस के हवाले करेंगे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।